Well best smartwatch under 2000 in India 2023। अब देखो यार, 2000 रुपए के बजट में ना आपको काफी सारी smartwatches देखने को मिल जाती है। यार इतने सारे ऑप्शंस है ना, एक कंफ्यूजन हो जाता है। But don't worry, in today's video मैं आपको इन सारी smartwatches में से केवल पांच ऐसी smartwatch बताऊंगा जो कि आज की डेट में आपकी हर एक नीड को फुलफिल कर देती है। लाइक अगर आपको एक Round dial Smartwatch लेनी है, Bluetooth कॉलिंग के साथ में फुल मेटल बॉडी में हो वो, और सुपर Amoled Display भी मिल जाए, या फिर आप एक स्क्वायर डायल Smartwatch लेना चाहते हो जिसमें Bluetooth कॉलिंग वगैरह सारे फंक्शन हो, बड़ी डिस्प्ले मिल जाए आपको एंड उसका बिल्ड लाजवाब हो। वेल लिस्ट की ऑलमोस्ट सारी smartwatches Bluetooth calling functions के साथ ही आती हैं। तो अगर आप एक Bluetooth calling smartwatch लेना चाहते हो तो आपको जिस भी तरह की smartwatch लेनी है इस वीडियो में मिल जाएगी। Make sure to watch this video till the end. अगर आप the Tech Freak पे नए हो तो सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन को दबा दो। बाकी गाइस चलिए let's get started. Guys list में सबसे पहले आती है नंबर फाइव पे, जो कि आपको Fire-Boltt की Phoenix Pro देखने को मिल जाती है। Fire-Boltt की तरफ से ये जो Smartwatch है ना guys, round dial smartwatch है, आपको 1.39 इंचेस का एक एचडी डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। बट ऑल्सो ये एक Bluetooth calling smartwatch है। आपको यहाँ पर स्मार्ट हेल्थ असिस्टेंट देखने को मिलता है, जहाँ Spo2 monitoring मिल जाएगी, हार्ट रेट ट्रैकिंग मिल जाती है, स्लीप मॉनिटरिंग, मेडिटेटिव ब्रीदिंग, साथ के साथ फीमेल हेल्थ केयर भी मिलता है। Smartwatch के बिल्ड की बात करूं तो इसका जो डायल है काफी स्लिम आ जाता है, आपको फुल मेटलिक फिनिश देखने को मिल जाता है। इसका जो क्राउन है ना वो भी जस्ट लाइक एक प्रीमियम Smartwatch की तरह ही आता है। आपको दो तीन अलग अलग कलर्स में देखने को मिल जाती है। बाकी यहाँ पर आपको 120 प्लस स्पोर्ट्स मोड मिल जाते हैं, एआई वॉइस असिस्टेंट मिल जाता है, because Bluetooth calling है तो आपको माइक एंड स्पीकर दोनों मिल जाते हैं। कुछ यहाँ पर आपको गेम्स मिल जाएंगे टाइम पास के लिए। यहाँ पर आपको लगभग थ्री डेज का बैटरी बैकअप मिल जाता है विद Bluetooth कॉलिंग। अब यार देखो ये जो Smartwatch है ना, ओवरऑल ब्राइटनेस वगैरह सब कुछ अच्छी दे देता है, आपका सारा काम हो जाएगा यहाँ पर। बट जो माइक क्वालिटी है ना वो इतनी अच्छी नहीं आती एज स्पीकर। लाइक आप अगर ऐसे एनवायरनमेंट में हो जहां पर नॉइज वगैरह ज्यादा है तो आपकी आवाज के साथ वो नॉइज भी जाती है सामने वाले तक। ये जो Smartwatch है ना एटीन हंड्रेड रुपीज में आ जाती है आज की डेट में। बट Fire-Boltt वाले पता नहीं क्यों ऐसा करते हैं, आपको इसकी एमआरपी बारह हजार रुपए देखने को मिलती है। खैर ये बिल्कुल ही खत्म स्ट्रेटेजी है। बट हाँ, अगर कोई Round dial Smartwatch लेना चाहते हो मेटल बिल्ड में, आप इस वाली को चेकआउट कर सकते हो। Now guys here comes the fourth one, जो कि आपको नॉइस की तरफ से इनकी newly launched ColorFit Pulse three देखने को मिल जाती है। यार इनकी जो कलर फिट सीरीज है ना, हर बार कुछ ना कुछ अच्छा करती है। अब इस वाली Smartwatch में भी आपको 1.96 इंचेस का एक बड़ा डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। जो डिस्प्ले है ना वो डे लाइट में आपको बिल्कुल इमर्सिव एक्सपीरियंस देता है। लाइक आपको सब कुछ विजिबल रहेगा, चाहे आप सनलाइट में भी चले जाओ। 24 into seven heart rate monitoring मिल जाती है। यहाँ पर आपको नॉइस का हेल्थ सूट मिलता है, जहाँ पर सभी तरह के हेल्थ मॉनिटरिंग मिल जाएगी आपको। अब यार एक बात ध्यान रखना, आप दो तीन चार हजार रुपए की जो Smartwatches लेते हो ना, इनके जो हेल्थ सेंसर्स होते हैं इतने ज्यादा एक्यूरेट नहीं होते, चाहे आप कोई सी भी ले लो। लाइक 80 टू 90 परसेंट आप कह सकते हो, बट वो एक्यूरेसी नहीं मिलती। अब यहाँ पर because display बड़ा है तो बेजल्स काफी कम आते हैं इसमें। राइट साइड में आपको क्राउन देखने को मिल जाता है, heavy plastic build में आ जाती है। यहाँ पर आपको Bluetooth कॉलिंग फंक्शन मिल जाता है एंड ऑटो स्पोर्ट डिटेक्शन भी मिलता है। इसके अलावा 170 प्लस वॉच फेसेस मिल जाते हैं। इन टोटल सेवन डेज़ की बैटरी लाइफ मिल जाती है। बाकी कॉलिंग में आपको तीन से चार दिन की बैटरी लाइफ मिल जाती है। बाकी यस, यहाँ पर जो स्पीकर एंड माइक की क्वालिटी है ना, वो थोड़ी सी एनहेंस्ड आती है। लाइक आपका काम चल जाएगा। ये जो smartwatch है ना, आपको चार पाँच अलग अलग कलर्स में देखने को मिल जाएगी, जो कि आप अमेज़न पे जाके चेकआउट कर सकते हो। लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है मैंने। प्राइस की बात करूँ, दो हज़ार रुपए की आ जाती है smart watch fix. At number four you can check this now guys here comes the third one which is boAt Xtend Call Plus. यार बोट की ये जो smartwatch है ना, भले ही नंबर थ्री पे, बट अगर आप एक perfect Bluetooth calling smartwatch लेना चाहते हो ना, देन चेक दिस वन. यहाँ पर आपको 1.91 इंचेस का एक एचडी डिस्प्ले देखने को मिल जाता है, जो कि लिटरली काफी कम बेजल्स के साथ आता है। आपको यहाँ पर 550 निट्स के आसपास ब्राइटनेस देखने को मिल जाती है। यहाँ पर आपको Bluetooth कॉलिंग फंक्शन तो आता ही है, साथ ही साथ ई एन एक्स टैग मिल जाता है, जो कि बेसिकली नॉइस कैंसिलेशन का काम करता है। लाइक जो माइक की क्वालिटी है ना, वो इस smartwatch में बाकियों के मुकाबले सबसे बेहतर निकल के आती है। आप जो भी बोलते हो ना, सामने वाले तक बिल्कुल क्रिस्पी एंड क्लियर वॉइस में पहुँचता है। आपको यहाँ पर अराउंड 100 प्लस स्पोर्ट्स मोड मिल जाते हैं, मल्टीपल वॉच फेसेस मिलते हैं like others, and English and Hindi languages मिल जाती है। साथ ही साथ IP 68 की वाटर प्रूफ रेजिस्टेंस मिलती है, sweat dust and splash resistance आती है ये। बाकी सभी तरह की हेल्थ मॉनिटरिंग मिल जाएगी। आप इसको iOS एंड एंड्रॉइड दोनों के साथ में यूज कर सकते हो। बिकॉज Bluetooth कॉलिंग मिलती है तो आपको डायल पैड भी मिल जाएगा, टेन कॉन्टेक्ट्स को आप सेव कर सकते हो। यहाँ पर एक काफी ठीक ठाक प्रीमियम डिजाइन में आ जाती है। बाकी यहाँ पर जो कलर्स है ना, वो इसके काफी तगड़े निकल के आते हैं। लाइक आपको एक पर्पल कलर देखने को मिल जाता है, ग्रीन मिल जाता है, cherry blossom and black colour, चार तरह के अलग अलग कलर्स मिलते हैं। ओवरऑल ये जो smartwatch है ना गाइस, दो हजार रुपए के आसपास आ जाती है। लाइक इसका प्राइस वेरी कर रहा है अभी क्योंकि रिसेंटली लॉन्च हुई है, बट यस आपको दो हजार रुपए के आसपास मिल जाएगी। अगर आपका पर्पस डेडिकेटेडली कॉलिंग ज्यादा है smartwatch में, देन इस वाली को जरूर चेकआउट करना। Now guys here comes the second one which is Fire-Boltt Eterno. Guys Fire-Boltt की ये जो smartwatch है ना, काफी ज्यादा अच्छी निकल के आती है। यहाँ पर आपको जो डिस्प्ले एरिया है ना, थोड़ा सा ज्यादा मिल जाता है। 500 निट्स की पीक ब्राइटनेस देखने को मिलती है, 120 प्लस स्पोर्ट्स मोड मिल जाते हैं एंड स्मार्ट स्प्लिट स्क्रीन मिलती है फॉर टॉगल, जो कि आपको कई सारी smartwatches में मिल जाती है। अब ये भी एक Bluetooth calling smartwatch है, तो यहाँ पर जो माइक एंड स्पीकर की क्वालिटी है ना, वो आपको एक एवरेज सी देखने को मिलती है। लाइक माइक की क्वालिटी थोड़ी सी ठीक आती है, बट स्पीकर इतना अच्छा नहीं आता इसका। बाकी तो आपको कॉल नोटिफिकेशन वगैरह सब कुछ मिल ही जाता है, हेल्थ ट्रैकिंग वगैरह सारी चीजें मिल जाती हैं, कुछ बिल्ट इन गेम्स मिलते हैं, हंड्रेड प्लस वॉच फेसेस मिल जाते हैं। इसका जो बैटरी लाइफ है यूजिंग Bluetooth कॉलिंग लगभग तीन दिन का आता है एंड विदाउट Bluetooth कॉलिंग आप लगभग पांच से छह दिन निकाल सकते हो। यार लुक वाइज काफी ज्यादा अच्छी निकल के आती है, जो क्राउन है वो भी काफी एस्थेटिक लुक देता है। यार इसकी जो प्राइस है ना, अलग अलग कलर्स में वेरी कर रही है। लाइक इसका जो ब्लैक वाला वेरिएंट है सेवनटीन हंड्रेड रुपीज का आ जाता है एंड जो डिफरेंट कलर्स है ना, वो ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज या अदर अदर प्राइसेस पे आ रहे हैं। बट यार सेवनटीन हंड्रेड रुपीज में ठीक ठाक परफॉर्म करती है। आप एट नंबर टू इसको चेकआउट कर सकते हो।
Now guys here comes the last and the best one which is Beat XP Vega. यार बीट XP की ये जो Smartwatch है ना Round डायल वाली आ जाती है, जो कि 1.43 इंचेस का एक बड़ा डिस्प्ले दे देती है। लाइक Round डायल में ये जो डिस्प्ले थोड़ा बड़ा है, आपको यहाँ पर जो डिस्प्ले देखने को मिलती है ना, वो एक Amoled Display थाउज़ेंड निट्स की ब्राइटनेस मिलती है यहाँ पर आपको। तो लिटरली इन डिस्प्ले सारी Smartwatches को बीट कर देती है ये। बाकी यहाँ पर आपको फास्ट चार्जिंग मिलती है। एक बाकी Smartwatches में लगभग तीन घंटे लगते हैं फुल चार्ज होने में, ये थोड़ा जल्दी हो जाती है, लाइक दो से ढाई घंटे में हो जाती है। बाकी यहाँ पर आपको 100 प्लस स्पोर्ट्स मोड देखने को मिल जाते हैं, 24 four into seven real time health monitoring मिल जाती है, इसमें सारी चीजें आ जाती है। जो इसका बैटरी बैकअप है वो आपको अप टू सेवन डेज का देखने को मिल जाता है। एंड यहाँ पर भी आपको नॉइस कैंसिलेशन देखने को मिलती है, लाइक जो आपकी वॉइस है ना काफी क्लियर सामने वाले तक जाती है, स्पीकर क्वालिटी भी ठीक ठाक आती है। ओवरऑल इसका जो बिल्ड है ना दो हजार रुपए की प्राइस के हिसाब से काफी ठीक है। बाकी लास्टली ये जो Smartwatch है ना पांचों ही Smartwatches में आपको काफी अच्छी वैल्यू दे देती है। इन यूआई Fire-Boltt से थोड़ा सा पीछे है, बट हाँ ठीक ठाक यूआई निकल के आता है। बाकी बीट एक्सपी की ये जो Smartwatch है आपको फिक्स टू थाउजेंड रुपीज में देखने को मिल जाती है। गाइस ओवरऑल बात करूं पांचों में से कौन सी Smartwatch आपको परचेस करनी चाहिए, तो देखो अगर आपको Round डायल में मेटेलिक Smartwatch लेनी है Fire-Boltt Phoenix Pro ले सकते हो, but round dial smartwatch लेनी है and fix two thousand rupees खर्च कर सकते हो तो बीट एक्सपी को आंख बंद करके परचेस कर लो। अब आपको Round डायल से कोई मतलब नहीं है, स्क्वायर डायल ही लेनी है, ये आपका फिक्स है ना। तो जिनको सिर्फ कॉलिंग ज्यादा मैटर करती है तो उस मामले में बोट अच्छी निकल के आती है, ओवरऑल वैल्यू अच्छी चाहते हो उस मामले में नॉइज भी अच्छी निकल के आती है। बट एक जो बीच वाली चीज है ना वो Fire-Boltt निकल जाती है, जहां पर आपको यूआई थोड़ा अच्छा मिल जाता है, बड़ा डिस्प्ले मिल जाता है एंड कॉलिंग में भी अच्छा परफॉर्म कर लेती है। जो प्राइस है उसका वो भी कम आता है। सो एज योर नीड आप पांचों में से कोई सी भी Smartwatch ले सकते हो। बाकी आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक करना, नीचे कमेंट्स में बताओ इनमें से कौन सी Smartwatch आप लेने वाले हो या ऑलरेडी ले चुके हो। मैं मिलता हूं आप लोगों से जल्दी ही किसी नई वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ में।